नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका tc tailor channel में। दोस्तों पिछले वीडियो में जैसे कि हमने कैपरी की कटिंग करी थी, इस वीडियो में हम इसकी फुल स्टिचिंग करेंगे। कार्गो वाली ये कैपरी है तो कार्गो में हम इसको बनाएंगे, कार्गो वाली यानी कि पाकटें लगाएंगे। तो यहाँ से इस तरीके से देखिए पाकटों के निशान लगा लिए थे हमने, पिछले वीडियो में हमने बताया था, वो वीडियो ज़रूर देखिएगा कटिंग का। तो अब हम इस वीडियो में सबसे पहले लगाते हैं पाकटें, जो मेन है। देखिए सात इंच चौड़ी पाकेट है और तेरह इंच लंबी पाकेट है। तो पाकेट का आप, आपको अस्तर ले लेना है, इस तरीके से कट कर लेना है और इसमें एक साइड में लगाएंगे हम जातियाँ। तो जातियाँ आपको काट के आपको इस यहाँ पर इस तरीके से लगा देना है। इससे क्या होगा, अगर मान लीजिए बैठ रहे हैं आप तो अंदर का कपड़ा जो है वो नहीं दिखता है। जाती लगाने का एक ये फ़ायदा होता है। वैसे जो भी कलर की जाती होगी वो आप चमकेगी, तो इसलिए जाती लगा देना होती है। दूसरी साइड में भी हमको जाती लगा लेना है पॉकेट में। तो ये हमारी जातियाँ लग गई। हमको मुंह इसका बंद कर लेना है, नीचे का जो थैला है वो इसको बंद कर लेना, बना लेना है। दूसरी वाली पॉकेट है, इसका भी थैला हमको बना लेना है। अब इसको पलट लेना है। पलटने के बाद अब हम पैर की सिलाई लगा देंगे। तो ये हमारी पॉकेट जो है वो तैयार हो गई हैं। अब हमको इसको कैफरी में लगाना है। तो देखिए एक पॉकेट में तो सिंपल रहेगी, एक पॉकेट लगेगी हमारी चेन वाली। तो ऊपर से हमको कितना छोड़ना है वो मैं आपको बता दूं। जैसे कि दो इंच तो अंदर हमारा फोल्ड हो जाएगा, ठीक है ना, इस तरीके से। उसके बाद इसको अंदर फोल्ड करेंगे, लगभग डेढ़ इंच रह जाएगा। तो यहाँ पर इस तरीके से हमको तीन इंच ऊपर से छोड़ के आपको यहाँ पर मुंह बना देना है, पॉकेट लगा देना है।
उसके बाद पलट के हम यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। तो ऊपर से हमने पॉकेट तक की मुंह अगर आप नाप बताएं पूछेंगे तो चार इंच हमने लगभग छोड़ा है। तो सबसे पहले हमने एक लब की सिलाई लगाई, उसके बाद हम पैर की सिलाई लगा लेंगे। ये तो है बिना चैन वाली पॉकेट, और दूसरी साइड की वो लगाएंगे वो चैन वाली। तो ये देखिए हमारी पॉकेट बन के रेडी हो गई, कितनी जल्दी से, बहुत ही आसान तरीके से देखिए इस तरीके से बन गई। यहाँ पर चाहे तो आप सिलाई लगा सकते हैं, वरना ये जो है लास्टिक में ऊपर दब जाए, दब जाता है मतलब। तो एक साइड की देखिए ये पॉकेट तैयार हो गया। अब दूसरी साइड की हम तैयार करते हैं। तो देखिए यहाँ से एक इंच दूरी पे निशान लगाएंगे, इधर साइड में भी एक इंच दूरी पे निशान लगाएंगे। उसके बाद हम पॉकेट बनाते हैं। इस तरीके से हमको रखना है। इसको भी देखिए इस तरीके से फोल्ड होगा ये, और इस तरीके से निशान से लगभग जो है एक इंच नीचे हमको उतार के पॉकेट रखना है। और यहाँ पर जो है मुंह इसका बना लेना है। तो जैसे कि वो पैर की सिलाई लगाई थी, इसमें हमने एक इंच चौड़ी सिलाई लगाई है, क्योंकि इसमें जो वो है चैन वो दिखेगी इसलिए। अब यहाँ पर हम लब की सिलाई लगा देंगे एक अंदर से, ताकि लब जो है हमारे ऊपर ना चमके। तो इतना काम कंप्लीट करने के बाद अब हम लगाते हैं अपनी चेन।
तो देखिए चेन लगाने का एक रीज़न ये है कि जैसे कि मोबाइल वगैरह रखते हैं या फिर मान लीजिए पैसे रखे हैं रेजकारी वगैरह, तो वो बैठते उठते हैं तो क्या है ऐसे निकल जाते हैं। लेकिन अगर हमारी एक साइड में चैन लगी होगी तो चैन वाले मतलब पॉकेट में हम रखेंगे तो निकलेगी नहीं, तो इसीलिए एक साइड में चैन लगा देते हैं तो वो बेस्ट रहता है कैफरी में, है ना। चैन लगी होगी तो कोई टेंशन नहीं रहेगी कि मोबाइल निकल जाएगा बैठने पे या फिर रेजकारी निकल जाएगी, तो वो इसलिए जो है एक साइड में चैन लगा देते हैं। आप चाहें तो दोनों साइड में भी लगा सकते हैं, चाहें तो ये ऐसे ही बना सकते हैं सिंपल बिना चैन की। पर हमारा मतलब हमारा कहना है तो कि एक साइड में आपको लगा लें तो ज़्यादा बेस्ट रहता है, फ़ायदे के लिए होता है। तो ये देखिए चैन हमारी लग गई, पॉकेट हमारी वैसे ही बनी है। अब यहाँ पर लगा देते हैं सिलाई और इसको बंद कर देते हैं। और इस कैफरी को पहन के भी दिखाएंगे, जैसे कि हमारी खुद की ये कैफरी है और किसी के है नहीं, तो गर्मियों के लिए हमने ऐसे बनाई है। सुबह टहलने के लिए जैसे कि रनिंग कर रहे हैं आप, तो उसके लिए ये बेस्ट होती है, या फिर आप पूरे दिन भी इसको पहन सकते हैं और लूज है इसलिए। अब देखिए सामने हमारे कंप्लीट हो गए। अब ये बैक है, बैक में यहाँ पर ये देखिए पाकटें हैं, पाकटें हम इसको लगाते हैं। तो सात इंच चौड़ी है यहाँ पर और आठ इंच लंबी है। अब ये रहे फलाप, फलाप का जैसे कि चौड़ाई छः इंच हमको तैयार चाहिए क्योंकि पाकेट छः इंच चौड़ी लगेगी और लगभग साढ़े तीन इंच चौड़ी आपको कपड़ा काट लेना है, जो कि ढाई इंच लगभग रह जाता है। अब यहाँ पर नोक बना लेंगे, नोकदार फलाप रहेंगे। क्योंकि ये मोटा कपड़ा है तो हम इसमें डालेंगे कुछ नहीं। अगर आपका बहुत ज़्यादा हल्का कपड़ा है तो आप उसमें एक्स्ट्रा कपड़ा लगा सकते हैं या फिर पेपर फोम भी लगा सकते हैं, वो आपके ऊपर है जो भी डालना चाहें। पेस्टिंग लगाना चाहते हैं तो पेस्टिंग भी लगा सकते हैं।
लेकिन पेस्टिंग से कड़क हो जाता है तो कैफरी में ज़्यादा कड़कपन मतलब फलाप वगैरह अच्छे नहीं लगते हैं देखने में, तो इसलिए भराव अंदर कपड़े का डाल सकते हैं आप, क्योंकि ये ऑलरेडी पहले से ही मोटा कपड़ा है तो हमने इसमें कुछ भी नहीं डाला है, ऐसे ही रखा है। अब हम इसको पलट के और यहाँ पर जो है नोके वगैरह निकाल के सिलाई लगा देना है, लपकी और पैर की। तो दोनों पाकेटें आपको ऐसे ही तैयार कर लेना है। एक पाकेट हम तैयार करके दिखा रहे हैं, एक लगा के दिखा देंगे। दूसरी साइड में भी ऐसे ही लगेगी। देखिए दो इंच अंदर का हो गया ये, और डेढ़ इंच की तो बेल्ट होती है, ठीक है ना। तो ऊपर से अगर हम चार इंच छोड़ेंगे देखिए निशान से, और इस तरीके से छः इंच। अब इसमें निशान उठा लेते हैं दोनों पल्लों के, एक बराबर रहेंगी पाकटें ना। इस तरीके से आपको निशान उठा लेना है। उठाने के बाद इसमें अभी निशान लगा लेना है। ये दोनों पाकेटों के निशान लग गए। अब हमको इसी पर पाकेट या फलाप हमको इस पर लगा देना है। तो फलाप को इस तरीके से रखेंगे और सबसे पहले फलाप को ही लगाना है। उसके बाद लगभग पौन इंच नीचे उतार के आपको पॉकेट लगा देना है। तो इसमें हम पैर की सिलाई लगा रहे हैं, चाहे तो आप डबल सिलाई लगा सकते हैं या फिर पैर की लगा सकते हैं या फिर लफ की लगा सकते हैं, आपके ऊपर है। तो पैर की सिलाई इसमें बेस्ट लगती है, तो इसीलिए जो है पैर की लगा रहे हैं, देखने में अच्छी लगती है। तो ये हमारी पॉकेट लग गई। उसके बाद ऊपर से फलाप के ऊपर से पैर की सिलाई लगाएंगे और एक और लगाएंगे लप की सिलाई। तो ये हमारे फलाप जो है वो रेडी हो गए। ऐसे ही आपको दूसरी साइड में भी फलाप लगा लेना है। तो इस तरीके से होने के बाद अब हम यहाँ पर पुट्ठा जोड़ देते हैं।
तो उधर वाला भी पुट्ठा आपको जोड़ लेना है और उसके बाद आपको ओवरलॉक कर लेना है इसमें। अगर ओवरलॉक हो नहीं तो ऐसे ही आपको छोड़ देना, ओवरलॉक नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है। अब हम इसमें थैला वाली पाकेट लगाते हैं। देखिए तीन इंच पैर का मार्जिन छोड़ने के बाद तीन इंच, उसके बाद दो इंच की डांट और तीन इंच ये। तो इस तरीके से आप इसको नाप सकते हैं। नापने के बाद इसको बना सकते हैं। अब हम देखिए इसको दोबारा से नापते हैं। तो एक इंच की यहाँ पर बॉक्स प्लेट ये हो गई, इसमें कुटका लगाते हैं और यहाँ पर जो है बॉक्स प्लेट डालते हैं। तो एक पाकेट यहाँ पर हम बना के दिखाएंगे, एक वैसे ही हूबहू दोनों बनेंगी। तो इस तरीके से प्लेट डाल लेना है और यहाँ पर हम सिलाई लगा के इसको रोक देते हैं। उसके बाद ऊपर इसको फोल्ड कर देंगे। अब देखिए नापते हैं तो बीस सेंटर से हमको इधर तीन इंच, इधर तीन इंच, छः इंच हो गया। बाकी एक्स्ट्रा जो मार्जिन है उसको कट कर देना है यहाँ से सात इंच। तो जो पैर का मार्जिन है उतना ही छोड़ना है, बाकी को कट कर देना है क्योंकि यहाँ पर अलग से पट्टी लगेगी इसलिए। इसको देखिए गुलाई में दे देना है आपको। अगर गोल लगाना चाहते हैं, चौकोर लगाना चाहते हैं तो चौकोर ही रखें। तो यहाँ पर हम लेंगे दो इंच चौड़ी पट्टी, इस तरीके से हमको इसको रखना है और ये देखिए दो इंच की है। और इसमें हमको लगाते हुए चले जाना है। उसके बाद इधर साइड में लपकी सिलाई लगा देंगे। और इसको जो एक्स्ट्रा कपड़ा है थोड़ा सा इसको काट देंगे। ऐसे ही इधर साइड का प्रोसेस आपको कर लेना है, इसको भी मोड़ लेंगे।
और यहाँ पर भी लपकी सिलाई लगा लेंगे। तो ये हमारी थैला पॉकेट बन गई। अब इसमें एक लपकी सिलाई रह गई है। इस तरीके से फोल्ड करके आपको सिलाई लगा देना है ताकि पॉकेट लगाने में कोई भी दिक्कत ना हो। तो ये पॉकेट जो है हमारी बनके रेडी हो गई है। इसका अब हम फलाप बना लेते हैं। तो इसकी इतनी नाप रख के काट लेना है। दूसरा वाला भी ऐसे ही काट लेना है। उसके बाद आपको इसको पॉकेट को रखना है। चौड़ाई जितनी पॉकेट की है उतना ही आपको नाप के फलाप को रख देना है। जैसे कि छः इंच है इसकी, देखिए चौड़ाई में साढ़े तीन है, लंबाई में छः है, तो जितना है उतना ही आपको रख देना है। अब इसको नोक बना लेते हैं हम। उसके बाद इसका भी फलाप आपको बना लेना है। एक्स्ट्रा कपड़ा जो है उसको काट के और फलाप को पलट लेना है। पलटने के बाद यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे डबल।
तो ये हमारे फलाप और पाकेट घुटने की रेडी हो गई। अब हम इसको लगाते हैं। तो इस तरीके से देखिए इसको रखना है। सबसे पहले हम यहाँ पर की पैर की जो सिलाई है वो लगा लेंगे पुट्ठे पर की, क्योंकि वो अभी लगी नहीं है तो उसको लगा लेते हैं। सबसे पहले हम लपकी लगाएंगे, आपको लपकी लगाना है। यहाँ पर रोक के जो टाँकी वगैरह है मुंह के पास उनको लगा लेना है। तो ये पैर की लग गई। अब हम लगाते हैं अपनी थैला पॉकेट। तो देखिए इधर से तीन इंच, तीन इंच यहाँ पर, और मुंह पॉकेट का मुंह से लंबाई जो है वो भी तीन इंच नीचे हमको रख देना है। पॉकेट का मुंह है नीचे का यहाँ से। तो इस तरीके से रखना और उसके बाद जो है ऊपर से देखिए पौन इंच छोड़ने के बाद आपको गुलाई में निशान लगा लेना है पॉकेट को रख के ऐसे। इससे जो है आपको एक आइडिया रहेगा, हाँ हमको यहाँ पर से पॉकेट नीचे का पल्ला जो है वो लगाना है। तो इसलिए चाक से निशान आपको लगा लेना है हल्के हल्के। चाक के जो निशान है इससे अंदर ही रहना चाहिए जब आप पॉकेट को लगाएं। तो अंदर वाला जो हिस्सा है वो लगेगा हमारा, जड़ा जाएगा। तो ये हमारी पॉकेट लग गई। अब देखिए फलाप का यहाँ पर जो है सिलाई लगा लेते हैं। उसके बाद हम पॉकेट के ऊपर मुंह के पास टाँकी लगाएंगे।
तो अब यहाँ पर जो है मुंह के पास पॉकेट में यह टाँकी लगा देना होती है। तो इतनी इधर लगाना होती है और ऐसे ही हमको इधर साइड में लगा देना होती है ताकि यहाँ पर का हिस्सा इधर उधर भागे नहीं। अब ये हमारी पॉकेटें लग के रेडी हो गई। इनमें कांच बटन वगैरह बड़े वाले बटन जो हैं वो आप लगा सकते हैं, नहीं तो ऐसे भी छोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, पर बटन लगा देंगे तो थोड़ा शो देखने में अच्छा लगता है कांच बटन करने के बाद। तो ये हमारी पल्ले दोनों तरफ के तैयार हो गए। ऐसे ही पॉकेट दूसरी साइड में लगेगी। तो इस तरीके से देखिए हमारी कंप्लीट हो गई। अब हम इसको जो है वो बना देते हैं पूरा। आगे का हिस्सा हम इसको जोड़ते हैं तो आगे चेन वगैरह नहीं लगेगी, कुछ भी ऐसे ही रहेगा, क्योंकि चेन जब लगाते हैं जब जो है हमको सामने बेल्ट लगाते हैं, अब बेल्ट लगेगी नहीं तो चेन इलास्टिक पड़ेगी पूरे में, तो चेन का कोई मतलब ही नहीं है। तो इसलिए बैक साइड में हमको ऐसे इसको सिलाई लगा देना है। तो अब इसमें ओवरलॉक हो तो कर ले, वरना इसके ऊपर आपको सिलाई लगा देना होती है। तो यहाँ पर डबल सिलाई में हम इसको बना रहे हैं कैफरी को, तो इसमें भी हम डबल सिलाई ही लगाएंगे। तो ये सामने के हिस्से में लगा रहे हैं, देखिए इधर साइड से आपको लगे, लगाना है ऊपर से, और बैक साइड में नीचे से। तो पैर की लग गई, अब हम लपकी लगाते हैं। तो ये लपकी लग गई। अब हम जो है गिदरी इसकी जोड़ देते हैं, इसके जो पल्ले हैं वो जोड़ देते हैं। तो यहाँ पर टाँकी लगा देंगे। और इसकी सिलाई को डबल कर देते हैं ताकि टूटे नहीं। तो अब हम इसकी मोरी फोल्ड करते हैं। तो ये एक्स्ट्रा जो निकल रहा है थोड़ा बहुत इसको छांट देना है।
तो जितना ये निशान लगा है इसी हिसाब से दूसरी वाले में पल्ले में भी निशान लगा लेना है। अब हम इसकी मोहरी जो है वो फोल्ड कर देते हैं। इसका जो मार्जिन है वो बैक में जाएगा और एक इंच चौड़ी मोहरी आप फोल्ड कर सकते हैं, सिलाई लगा देना है। तो ये मोहरी फोल्ड हो गई, दूसरी साइड में भी ऐसे ही फोल्ड कर लेना है। अब हम डालते हैं लास्टिक। तो जैसे कि इसकी कमर जो है वो साढ़े चौंतीस है, तो लास्टिक खिंचाव के हिसाब से अगर ज़्यादा खिंचाव है तो उसी हिसाब से आपको डालना है। जैसे कि ये चौंतीस कमर है तो इसमें तीस डालेंगे तो लगभग साढ़े चार इंच छोटी। और लास्टिक थोड़ी हार्ड है तो आपको कम डालना है, लास्टिक बहुत ज़्यादा खिंचती है तो ज़्यादा आपको छोटी डालना पड़ती है। अब हम इसकी लास्टिक जो है इसमें डाल देते हैं। तो ये निशान है, ऐसे ही इसको फोल्ड करके इसमें पहना के इसको डाल देना है। चाहे तो आप नेफा बना के उसमें इसको लास्टिक को डाल सकते हैं, पर वो थोड़ा सा वैसा होता है ना काम, उसमें थोड़ा सा टाइम भी लगता है और उसको पहले नेफा पलटो फिर उसके बाद उसमें लास्टिक डालो तो वो थोड़ा सा वैसा हो जाता है। ये थोड़ा सा मतलब यूनिक स्मार्ट टाइप का है, मतलब ऐसे ही इसको एकदम अचानक से पड़ जाती है तो सही रहता है ये। उसमें जो है अगर कोई चेला वगैरह है तो वो ऐसे नहीं डाल पाता है तो वैसे डाल सकता है, वरना जो है ऐसे बहुत ही सही रहता है और बहुत ही जल्दी ऐसे पड़ जाती है। देखिए इसमें तो आपको कुछ करना नहीं पड़ता है और कहीं पर सिलाई में जोड़ नहीं आता, उसमें सिलाई में जोड़ आ जाता है। इसमें जब आप डालते हैं तो देखिए हम इसको उसके लास्टिक के ऊपर सिलाई नहीं लगा रहे हैं, नीचे ही लग रही है। अगर आपको ऐसे डालने में प्रॉब्लम हो तो आप जो है इसको डाल सकते हैं नेफा पर नेफा फोल्ड करके उसमें थोड़ी जगह छोड़ के, और जैसे नारा डालते हैं वैसे लास्टिक को डाल के और उसके बाद जो है बंद कर सकते हैं। वरना ये इसमें भी देखिए कुछ भी है थोड़ी ना, बहुत ही आसानी से पड़ जाती है। इसको देखिए खींचा, जितना लंबा वाला हिस्सा है वो सब उधर कर दिया और इसको डालते हुए चले गए और बाद में इसको बराबर कर देना होता है। अब देखिए ये पाकटें जो हैं ये इसमें दब जाएंगी।
तो ये देखिए हमारी इलास्टिक पड़ गई। अब इतनी सफाई में इतनी जल्दी पड़ गई, वैसे उसमें बहुत टाइम लग जाता है डालने में। अब देखिए पंद्रह दूनी तीस आई है। जैसे कि ये मोटा कपड़ा है तो इलास्टिक इसमें जल्दी काम नहीं कर पाती है ठीक से, क्योंकि मोटे कपड़े में। तो यहाँ पर हम सिलाई लगाएंगे और इसमें नारा भी डाल देंगे। अगर आपका हल्का कपड़ा है तो आपको नारा डालने की कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर आपका मोटा कपड़ा है जैसे पैंट वगैरह का है तो आप इसमें नारा वगैरह डाल सकते हैं बीच में। तो नारा डालने का बीच में हम इसमें छोड़ देंगे रास्ता। तो ये हमारी इलास्टिक पड़ गई। अब देखिए यहाँ पर हम खोल देंगे थोड़ा सा चाक। आपको अंदर से चाक खोलना है, अगर आपका कपड़ा हल्का है तो आप अंदर से चाक खोलें, हम ऊपर से खोल रहे हैं, लेकिन वैसे नारे का चाक जो अंदर से खुलता है तो आप अंदर से खोल सकते हैं। ऊपर से खोल रहे हैं तो ऊपर से भी खोल सकते हैं। बाद में आपको सुई से इसको चाहें तो काज बना भी सकते हैं, पर ये निकलता नहीं है। अगर आप ऐसे ऐसे ही कट लगा के और उसमें नारा डाल देंगे तब भी ये निकलेगा नहीं। और हल्का कपड़ा है तो आप इसको काज भी बना सकते हैं सुई से। तो सिंपल सा है, देखिए दोनों तरफ हमने कट लगा दी, ये नारा बना दिया, इसमें हमने कील लगाई और नारे को इसमें डाल देंगे। थोड़ा सा नारा डाल के दिखा देंगे, ऐसे ही आपको पूरे में पिरो देना होता है। तो ऐसे ही आपको डाल देना है। तो डालने के बाद बराबर कर देना है। देखिए इलास्टिक इस तरीके से आई है, ये ऐसे ही छोड़ देना है, जितना जिसको ज़रूरत होगा उतना रख के बाकी काट देगा। पीछे साइड में आपको क्या काम करना है, एक टाँकी लगा देना है ताकि हमारा नारा इधर उधर भागे नहीं, एक जगह पर ही रहे। तो अब मैं आपको दिखाता हूँ। तो देखिए हमारी कैफरी बन के रेडी हो गई। तो कुछ इस तरीके से देखिए इसका लुक आया है, है ना। अभी प्रेस वगैरह इस पर नहीं लगाई ना बटन लगाए हैं। अब इसको थोड़ा सा मैं पहन के आपको दिखा देता हूँ किस तरीके से आती है लूजिंग इसकी और कैसी आती है। तो इसको देखिए इस तरीके से हमने इसको बांध दिया नारे को।
और अब मैं दिखाता हूँ, ये देखिए जैसे कि पॉकेट है, इसको खोला और यहाँ पर हाथ वगैरह डाल सकते हैं, मोबाइल वगैरह रख सकते हैं। ये बैक पॉकेट है, ये तो शो के लिए लगाई जाती हैं, चाहे तो कुछ भी आप रख भी सकते हैं। ये पुट्ठे की पॉकेट है या थैले वाली, इसमें कोई बड़ी चीज़ आप आसानी से रख सकते हैं, है ना। तो इस तरीके से कुछ ये तो हो गई पॉकेटें। दूसरी साइड में भी पॉकेटें और देखिए कुछ इस तरीके से आई हैं। अब मैं आपको पीछे का हिस्सा देखिए कुछ इस तरीके से आया, सामने का इस तरीके से लूजिंग में, और प्रेस वगैरह अभी हमने इस पर नहीं लगाई है। तो देखिए साइड से कुछ इस तरीके से है। तो ऐसे आप इसको बना सकते हैं बैक में। तो ये भी देखिए बैठने उठने में कोई दिक्कत नहीं होती है। तो ये वीडियो आपको अच्छा लगा और लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा।